वेलकम बैक टू शिप्राजवड यानि कि शिप्रा की दुनिया में आप सभी का एक वाफे से स्वागत है और ये देखे बारिश हो रही है कितना अच्छा कितना सुहाना सा मौसम हो रहा है तो बस मेरा मन करा था च्छत पर जाने का तो हम लोग बस बारिश रुकने का ही सब कुछ कितना अच्छा मतलब नेचर को फील किया जा सकता है कितना सुन्दर देख कि एक मौसम हो रहा है कितना सुहाना सा और आज च्छत पर चाय बनाने का मेरा मूड हो गया फिर अचानक से जैसे ही मैं वीडियो ले रही थी न और टाइम भी वैसे हुई चुका था चा बनाँगी उपर छहत पे चै क्योंकि बहुत अच्छा मौसम हो रहा है और चाय पीने का मौसम हो रहा है तो इंड़क्शन लेकर जारी हूँ चाय का सामाल लेकर जारी हूँ और उपर बनेगी अभी चै तो चलि ये चाय बनाते हैं में जहत पर एंजॉइ करते हैं चाय को तो फ्रैस में यहां पर चाय का सारा सामाल लेकर आ गई हूं और डिस्पोजेबल कप और दूद भी दिखा देते हूं चाय और चीनी मैंने एक साथ मिक्स कर लिए अध्रक ले आई हूं और इंडक्शन वाला बरतन भी लेकर आ गई हू तो चलिए फटा फटा से चाय बनाते हैं हुआ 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 है जोए करेंगे चाय को और मौसम भी बहुत अच्छा हो गया है और बादल भी गिर के आच चुके हैं बस वारिश होने ही वाली है और यह अपनी फ्लूट को एंजॉए कर रहे हैं अज़ए कर दो अज़ए करेंगे अज़ए करेंगे भी बनी गेम में लगा है तो बस हमारी विप्राइब आप लोग भी ले लिजेग गर्मा करम चाह कैसी बनी चाहे? अगरा पीके हम लोग मीचे आ गए थे चाहसे क्योंकि वापस से जो है बारिश जो है स्टार्ट हो गए थी और बहुत बारिश आई जा पे गए उससे पहले भी आई अब भी भी आ रही है मतलब यह देखिए कितना पानी खटा हो गया इतनी वारिश आ रही है और आज तो बहुत साही में मजा आ रहा है बहुत अच्छा मौसम भी है और चाहे वागेरा भी छट पे पी तो काफी इंजॉय किया और यहां पर फिर दौपेर का मतलब टाइम हो र अब लगभग पांच बजे का टाइम हो चुका है यहां पर और मैं अथक को स्टड़ी करवा रही हूं क्योंकि दो दिन तो से मैंने स्टड़ी नहीं करवाई थी मैंने का चलो इसे भी रेस्ट कर दें बट मंडे को अब अथक है एक्जाम है तो पढ़ाना भी जरूरी हो र अब लेटी तो बस मैंसे लाइन कर रही हूं फिर खाने की भी मुझे तयारी करनी है अब हो गया है इमनिंग ताइम अतक की पढ़ाई भी हो गई और दोपैर को जैसा कि आपने देखा था चले गें थे हम बारिश हो रही थी चाय वगएर भी चाथ परी पी थी सबजिया व तो मैं सब्सकित निकाल ली है करेले लिये थे ओर पधा बगली है में निकाली है कि और को भी थोड़ी बनाओं के क्या तो करूंगी और थनी बारिश होई था पैर और अब ध्यूय और दो पैर उससके बाद ना थी चार बजे के आसपस वापस से तनी धूप आगे लगाई नहीं कि एक एड़ेट बजे तनी जादा बारिश होई थी हम लोग एक एड़ेट बजे खाना वगएरा खाने के बाद ना ऊपर चले गए तो चलो आज इनकी क्लास भी नहीं तो चलते हैं जोई करते हैं जड़ पर अच्छा हो रहा था तो आज उसके बार ना अभी ऐसा रग अवर घर्म सा करते हैं तो चलिये तो भी तो भुब भी तो भाला ले थी हूँ खाना और देखते हैं यह सबद सी निश्व लिग करठे बना लेग बना हूँ यह बेसन वाले फम्हरशन वाले आजितना ज़्याइगा उपको मैं बनाना है उब्zet तो जादा उदक ट्रिब बालो पत्ता गोबी की सब्जी जमयें अलु पत्ता गोबी की सब्जी आप 10 अब मैं बचा मटनाओं, डिली टेस्टी नat Sap लाल मिर्ची पाउडर है धन्या पाउडर है थोड़ा साम तूर एड़ कर दूंगी आप चाटमसाल भी एड़ कर सके हम चूर ना हो तो यह सब चीजें डाल करके थोड़ा सबस पानी एड़ कर देना चट्नी त्यार हो जाएगी तो चलिए इसे ग्राइंड के लेता है मिक्सर अर चत्नी में तुछाओंगी और यह श्रची अच्छी लगतीर ना पार आठों के साथ भी खालो पूरी के साथ भी खालो मतलब यह श्र। यह श्र। वैसे पोदीने के वहां डियाना थोड़ी सी खारी बन जाती है तो आमाटर के साथ जब हम बनाते है यह बहुत टेस्ट लगती है और मैं वाइस ओवर बाद में कर रही हूं तो ट्रस्ट मी गाइस अथक को भी बहुत पसंद आई ये चट्नी तो लास्ट में बस अब मैं इसमें जो है काला नमक और थोड़ा सा एड़ कर दूंगी जिससे इसका टेस्ट जो है और भी यमी हो जाएगा बहुत टेस् यह पिर यह काला नमक एड़ करने से तो यह देखिए हमाई चट्नी भी बनकर रेड़ी हो चुकी है तो अब आटा मेरे लगा रखा है और आट शाड़े आट क्यास पास अम लोग खाना खाते हैं सब लोग तो बस अब फुलके सेक में बाटी है तो फुलके सेक में बाटी ह आट कोंगी और इस लोग को भी मैं यहीं पर आयंड करूंगी व्लोग आप लोगों को कैसा लगा मुझे जरूर बताईगा और शाम का ताइम है गड़ेशी के दर्शन कर लीजे मैंने इसलिए का जो एंकल है इस तरह सेट किया था तो इवनिंग ताइम हो चुका है दिया इस अगरबती का भी टाइम हो चुका है तो बस अब फुलके से के सब को खाना भी खिला दूगी और आज इसमें अब गर्मी होगी ना बसात तो तो नहांगी भी पहले फुलके से पूंगी फिर नहांगी क्योंकि अ मुन्ने बादना फिर नहीं तो चल्वे वापस पसीन हो